स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे 13 upcoming bikes के बारे में, जो कि बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है यामाहा XSR 125। ये जो बाइक है ये यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। नियो रेट्रो कैटेगरी में ये बाइक आती है, जिसकी प्राइसिंग चालू होगी one lakh thirty five thousand rupees से और इसका जो लुक्स है वो भी बहुत ही शानदार है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो वर्किंग है, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी कंप्लेन आपको यहाँ पर नहीं आने वाली है। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का oil cooled single cylinder B S six compliant engine, जिसमें आपको 15 बी एच पी की पावर और 14.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है। बाइक का जो पोजीशन है वो अपराइट है, तो किसी भी तरह का बैक पेन आपको नहीं होगा। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। Dual disc with single channel ABS safety के लिए फ्रंट टेलीस्कोप सस्पेंशन आपको मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर 2023 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर टू पर आती है Honda C B one twenty five R. इस बाइक का लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। थोड़ी बहुत रेट्रो और थोड़ी बहुत नेकेड स्ट्रीट फाइटर जैसा लुक ये बाइक प्रोड्यूस करती है, जो कि देखने में काफ़ी शानदार लगती है। एक लाख दस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। जो बाइक के इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो वर्किंग है, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। बाइक का जो सिटिंग पॉस्चर है वो भी यहाँ पर अपराइट है, तो चलाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप दो लोग आराम से इसकी सीट पर कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder oil cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 14.7 बी एच पी की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाते हैं। बाइक में आपको डुअल एबीएस मिल जाता है, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर मिलेगा। फॉरेन कंट्री में ये बाइक चलती है तो उसमें आपको यूएसडी फ्रंट फोक सस्पेंशन मिलते हैं, लेकिन जब ये बाइक INDIA में आएगी थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग की जाएगी और आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से बहुत ही शानदार फीचर्स और बहुत ही बढ़िया लुक्स यहाँ पर होंडा की C B one twenty five R आपको यहाँ पर दे देती है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर एंड या फिर दिसंबर स्टार्टिंग तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर थ्री पर आती है यामाहा फेजर 150। ये एक एंट्री लेवल की 150 सीसी की कम्यूटर सेगमेंट की बाइक रहेगी, जिसका जो दाम है वो भी यहाँ पर आपको कम मिलेगा। तो जिनका बजट कम है और कम बजट में जिनको एक बड़ी सीसी की बाइक चाहिए तो वो यामाहा फेजर 150 के लिए रुक सकते हैं। बाइक की कीमत रहेगी एक लाख दस हज़ार रुपये और जो बाइक का लुक्स है वो भी यहाँ पर आपको डिसेंट सा ही मिलता है। टैंक पर जो काउल है वो बाइक को थोड़ा बहुत स्पोर्टी लुक देने में मदद करता है। जो इसके इलेक्ट्रिकल्स उनकी जो विजिबिलिटी, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। बाइक में आपको मिलता है 149 सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको 14 बी एच पी की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाते हैं। बाइक में आपको एनालॉग और डिजिटल का मीटर मिलता है, टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको डुअल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलता है। यूबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर मिल जाती है सेफ्टी के लिए, फ्रंट डिस्क ब्रेक मिलेगा और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से आपको ठीक ठाक फीचर्स और बढ़िया ही लुक्स ये बाइक ऑफर कर देती है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फोर पर आती है होंडा सी एल टू फिफ्टी। ये दरअसल एक स्क्रैम्बलर बाइक है, तो जिनको एक अच्छी स्क्रैम्बलर बाइक चाहिए राइड के लिए, अपने लॉन्ग टूर के लिए, तो वो इस बाइक के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। दो लाख रुपए से बाइक चालू होगी। इसका जो शुरुआती कीमत है वो दो लाख रुपए ही होने वाला है। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, देखने में बाइक बहुत ही डिसेंट और एक अच्छा ही लुक्स देती है। और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं, जो सिटिंग पॉस्चर है, वो भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिल जाता है। बाइक में आपको मिलता है 249 सीसी का single cylinder liquid cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 28 bhp की पावर और 20 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। और यहाँ पर आपको नंबर ऑफ गियर्स इस बाइक में छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। Dual disc brake with dual channel ABS आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। और जो ओवरऑल लुक्स है, जो फीचर्स हैं, वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से इस बाइक में बहुत ही ज़बरदस्त मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर 2023 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर फाइव पर आती है सुजुकी G S X one twenty five. ये एक फुली फेड स्पोर्ट्स बाइक है, तो जिसको कम प्राइस में कम सीसी की फुली फेड बाइक चाहिए तो वो सुजुकी की इस बाइक के लिए वेट कर सकता है। एक लाख पचास हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, फुल फेड में आपको मिलती है। ओवरऑल बहुत ही शानदार स्टाइलिंग आपको ये ऑफर करती है और इसमें जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको टॉप क्वालिटी के मिल जाते हैं, तो उनको लेकर कोई भी कंप्लेन आपको नहीं आएगी। बाइक में आपको मिलता है वन ट्वेंटी फाइव सीसी का single cylinder air cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 14.3 bhp की पावर और 12.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, dual disc brake with dual channel ABS आपको इसमें ऑफर किए जाएंगे। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। बाइक में आपको स्प्लिट सीट मिलती है और थोड़ा बहुत जो उसका राइडिंग पॉस्चर है वो भी अपराइट है, तो किसी भी तरह का बैक पेन आपको फील नहीं होगा और जो ओवरऑल लुक्स है वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल ही जाता है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है कावासाकी निंजा 250। इस बाइक ब्रांड की या फिर इस बाइक की INDIA में बहुत फैन फॉलोइंग है और लोग इस बाइक का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इस बाइक का जो 250 सीसी का इंजन है ना, वो आपको इतनी पावर दे देता है जितनी आपको के टी एम की 390 में देखने को मिलती है, मतलब उसके लगभग में ही आपको मिल जाती है। तो बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। दो लाख अस्सी हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको टॉप क्वालिटी के इस बाइक में मिल जाते हैं। बाइक में आपको मिलता है 249 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine, जिसमें आपको 39 bhp की पावर और 25.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। तो काफ़ी पावरफुल इंजन आपको 250 सीसी में इस बाइक में मिल जाता है। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर मिलता है। डुअल चैनल एबीएस ऑफर कर दिया जाता है, डुअल डिस्क। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलने वाला है और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। फ्रंट में आपको मिलता है 110 सेक्शन 70 का 17 इंचेस का व्हील और पीछे आपको मिलता है 150 सेक्शन 60 का 17 इंचेस का व्हील। तो ओवरऑल बहुत ही बढ़िया स्पेक्स आपको इस बाइक में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो दिसंबर एंड या फिर जनवरी स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव। ये एक लो सीसी की नेकेड स्ट्रीट फाइटर बाइक रहेगी जिसकी प्राइसिंग चालू होगी एक लाख चालीस हज़ार रुपये से। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शार्प और एजी है, देखने में बाइक बहुत ही शानदार लगती है और उसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्रीमियम और ऑसम क्वालिटी के मिल जाते हैं। बाइक में आपको मिलता है वन ट्वेंटी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको पंद्रह बी एच पी की पावर और तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा, यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की जाएगी, यूएसडी सस्पेंशन आपको नहीं मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक आपको इस बाइक में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर एट पर आती है हस्कवर्ना स्वार्टपिलियन 125। हस्कवर्ना की और दो बाइक भी भारतीय बाजार में चलती है, लेकिन दिन ब दिन उनकी सेलिंग्स गिरती जा रही है और अपनी इज्जत बचाने के लिए यहाँ पर हस्कवर्ना कंपनी एक 125 सीसी की बाइक उतार रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बाइक को ले सकें। तो इस बाइक की प्राइसिंग चालू होगी एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये से। बाइक जो दोस्तों वो सेम ही रहेगी, हस्कवर्ना की जो स्वार्टपिलियन 250 चलती है ना, उसी से सिमिलर लुक्स आपको यहाँ पर मिलेगा। बस जो इंजन कंपोनेंट्स और जो थोड़े बहुत फीचर्स हैं उनमें यहाँ पर आपको कॉस्ट कटिंग मिल जाएगी। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। जो इसका हैंडल बार है वो आपको अपराइट मिलता है और आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine जिसमें आपको 14.5 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। All digital instrument console, single channel ABS with dual disc brake. Front में आपको मतलब दोनों ही व्हील्स स्पोक व्हील्स मिलते हैं। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा, यहाँ पर थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग की जाएगी और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। तो देखा जाए तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक बाइक यहाँ पर हस्कवर्ना लेकर आने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो दिसंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर नाइन पर आती है Honda C B one fifty R. इस बाइक का भी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि बाइक में बहुत ही ज़बरदस्त लुक्स मिल जाता है और बहुत ही शानदार फीचर्स ये बाइक ऑफर कर देती है। एक लाख साठ हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। जो बाइक को ओवरऑल लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। रेट्रो सीरीज़ के अंदर ये बाइक आती है और जो उसकी सिटिंग पोस्चर है, जो उसका हैंडल बार पोजीशनिंग है, वो भी यहाँ पर आपको अपराइट मिल जाता है। बाइक में आपको मिलता है वन फोर्टी नाइन सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन जिसमें आपको बीस बी एच पी की पावर और तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। All digital instrument console, dual channel ABS, USD front fork suspension, पीछे आपको मिलेगा मोनोशॉक सस्पेंशन, 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको इस बाइक में मिलते हैं। फ्रंट में आपको मिल जाता है 110 सेक्शन 70 के टायर और पीछे आपको मिल जाता है 150 सेक्शन 60 के टायर। फ्रंट में आपको मिलते हैं 296 mm के डिस्क ब्रेक और पीछे आपको मिल जाता है 220 mm का डिस्क प्लेट। तो ओवरऑल बहुत ही गजब के फीचर्स और बहुत ही शानदार लुक्स के साथ में होंडा की सी बी वन फिफ्टी are भारतीय बाजार में आने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर 10 पर आती है Zontes Z T one twenty five G one. ये जो बाइक है ये यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है और जब आप इस बाइक का प्राइस सुनोगे तो आपको भी इस बाइक को लेने का मन कर जाएगा। एक लाख चालीस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। नियो रेट्रो कैटेगरी में ये बाइक आती है और जो ओवरऑल लुक्स है वो बहुत ही शानदार, जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्रीमियम क्वालिटी के मिल जाते हैं। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine, जिसमें आपको 14 बी एच पी की पावर और 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस और सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा, डुअल डिस्क प्लेट भी आपको इस बाइक में मिलेगी और यूनिबॉडी सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है, तो आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर 2023 तक ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर 11 पर आती है Aprilia R S one twenty five. Aprilia company एक कम प्राइस में और एक कम सीसी की बाइक भारतीय बाजार में उतारने जा रही है, जिसकी प्राइसिंग रहेगी one lakh forty five thousand rupees. Fully faired sports bike के अंदर ये बाइक आती है, जिसमें आपको बहुत ही गजब का लुक्स मिल जाता है और इस बाइक के जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14.8 बी एच पी की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और जो नंबर ऑफ गियर्स है वो यहाँ पर आपको 6 ऑफर कर दिए जाते हैं। बाइक में आपको डुअल डिस्क ब्रेक मिलेंगे with dual channel ABS, front में आपको यूएसडी फ्रंट फोक्स मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। तो काफ़ी कुछ अच्छे फीचर्स के साथ में और बहुत ही बेहतरीन लुक्स के साथ में एप्रिलिया की आर एस वन ट्वेंटी फाइव भारतीय बाजार में आने वाली है और ये जो बाइक है दिसंबर 2023 में भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर 13 पर आती है यामाहा एम टी वन ट्वेंटी फाइव। इस बाइक का जो लुक्स है, जो डिज़ाइन है वो आपको सेम एम टी फिफ्टीन की तरह ही देखने को मिलेगा, बस यहाँ पर थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस आपको इस बाइक में मिल जाएंगे। नेकेड कैटेगरी में ये बाइक आती है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख तीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो आइडेंटिकल रहेगा और जो सिटिंग पोस्चर है वो भी यहाँ पर आपको सेम देखने को मिलेगा। बाइक में आपको यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी टॉप नॉच क्वालिटी के मिल जाएंगे। 124 सीसी का single cylinder oil cooled engine आपको यहाँ पर ऑफर किया जाएगा, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाएंगे। बाइक में आपको all digital instrument console, dual channel ABS, Yamaha advance technology, solid build quality आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। बढ़िया ही कंपोनेंट्स यहाँ पर यूज़ किए जाएंगे। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन इस बाइक में मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन तेरह बाइक्स में से आपको कौन सी बाइक सबसे ज़्यादा यहाँ पर पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.